So welcome back to YouTube channel Invesmate Hindi. My name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, जहां पे हम डिस्कस करने वाले कि NIFTY एंड BANK NIFTY में कल के लिए क्या ट्रेड प्लान हो सकता है। सबसे पहले हम जाएंगे NIFTY में। NIFTY आज के दिन NIFTY ने कैसे मूवमेंट किया पहले वो डिस्कस करते हैं, फिर कल के लिए प्लानिंग करेंगे। जैसे हम देख सकते हैं फर्स्ट 15 मिनट कैंडल NIFTY ने बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग रेड कलर कैंडल बनाया। मार्केट कहीं ना कहीं थोड़ा वीकनेस दिखाया और नीचे की तरफ आया और 18,600 लेवल का जो हमारा लास्ट दिन का टारगेट था सेलिंग के लिए वो आज का कंप्लीट हुआ और वहीं से मार्केट ने रिवर्स दे दिया। और जब मार्केट यहाँ पे खड़ा था कहीं ना कहीं हमने यहीं पे एक वीडियो पोस्ट किया था हमारे टेलीग्राम चैनल में। अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन, नहीं तो हमारे कमेंट सेक्शन में। ओके, तो ये हमारा वीडियो, तो ध्यान से देख लेना इसको। तो हमने वहां पर डिस्कस क्या किया था, हमने ये डिस्कस किया था कि 18,600 लेवल में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है। अगर मार्केट को फॉल करना है तो यहाँ पे थोड़ा बहुत टाइम पास करना पड़ेगा, उसके बाद अगर नीचे जाता है तो हम Sell trade ले सकते हैं, नहीं तो यहीं से हम कोई Buy trade भी ले सकते हैं। मार्केट ने क्या किया, 15 मिनट कैंडल में बहुत अच्छा इनगल्फिंग कैंडल बनाया, ऊपर चला गया। फिर 18,700 के आसपास जब मार्केट यहाँ था, यहीं पे हमने दोबारा एक अपडेट दिया कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है जहाँ पे मार्केट कहीं ना कहीं डबल टॉप पैटर्न कुछ बना सकता है, और वहीं से हमने आज खुद भी एक Sell trade लिया और उसका अपडेट भी हमने टेलीग्राम चैनल दे दिया था। वापस आपको दिखा देता हूँ, हमने वहाँ भी एक सिमिलर एक ट्रेड लिया, उसका अपडेट भी आपको थोड़ा बहुत दे दिया था। ठीक है, रेगुलर ये ट्रेड हम अपडेट देते नहीं है, ये ट्रेड लेने के बाद ही देते हैं, क्योंकि हमने पहले ही बता दिया था कि NIFTY क्रूशियल लेवल पे है, डेट इज अराउंड 18,700। तो ऑब्वियसली वहां पे या तो Sell या तो Buy सिनेरियो हो सकता है, तो उस हिसाब से हमने ट्रेड लिया, राइट। अब फर्दर कल के लिए प्लानिंग क्या होगा वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो अच्छी तरह से ध्यान देंगे, यहाँ पे ट्रेंड लाइन हमें दिख रहा है जहां पे मार्केट ने आज कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लेने का कोशिश किया। ठीक है, अगर हमने देखा कि मार्केट कल गैप ओपनिंग होता है, तीन टाइप का ओपनिंग होता है, सबको पता है। अगर मार्केट में कल गैप ओपनिंग होता है, बस आपको ये ध्यान देना है कि मार्केट कहाँ पे ओपन हो रहा है, उसे कैसे रिएक्ट कर रहा है। अगर मार्केट में 18,700 के ऊपर ओपनिंग होता है, हम कहीं ना कहीं बुलिश के लिए बैठ सकते हैं। कैसे बैठेंगे, मार्केट नीचे आएगा, आपको बस ये ध्यान देना है सेवन, 18,720 या 710 के आसपास कोई बुलिश पैटर्न बना दे। अगर बुलिश पैटर्न बनाता है तो दैट मीन्स मार्केट कहीं ना कहीं इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट देगा और इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट देगा, और यहीं से हम लोग Buy का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। क्या करेंगे हम लोग, या तो कॉल बाय कर सकते हैं या बेस्ट पुट Sell करके काम कर सकते हैं। अपसाइड में टारगेट क्या होगा, अपसाइड में टारगेट आपका रहने वाला है 18,780 एंड 18,820 अपसाइड का टारगेट होगा। अगर वो ब्रेक होता है तो हम 18,890 अप तक का टारगेट हमें मिल सकता है। ओके, अच्छा, सेलिंग के लिए कब बैठना है? देखो सेलिंग के लिए तभी होगा अगर मार्केट इंस्टेंट इस लेवल के नीचे आ जाए, जैसे आज यहाँ पे देखने को मिला था। अगर मार्केट वापस इसके नीचे आ जाए तुरंत हम सेलिंग के लिए बैठ सकते हैं, क्विक टारगेट के लिए, कोई बड़ा टारगेट नहीं, क्विक टारगेट के लिए। जो हमारे ये एक टारगेट देखने को मिल रहा है, आपको समझा देता हूँ दोबारा।
जो नीचे अगर आता है तो फर्स्ट टारगेट आपका ये होगा 18,690 लेवल, और अगर और फर्दर नीचे आता है तो 18,640 लेवल के लिए हम बैठ सकते हैं क्विकली। ज़्यादा देर मत करना क्योंकि मार्केट क्विकली नीचे आएगा फिर शायद से वापस ऊपर जा सकता है, ठीक है। अगर आपको एग्रेसिवली सेलिंग के लिए बैठना है, पुट बाइक के लिए बैठना है और लंबा टारगेट के लिए बैठना है, वो तभी होगा जब मार्केट 18,600 को डाउन साइड ब्रेक करेगा। ओके, आई होप ये क्लियर हुआ। तो 18,600 नीचे जाता है तो हमें फर्दर टारगेट क्या मिल सकता है, 18,550 एंड 18,500 लेवल। ओके, अगर मैं डेटा वाइज बात करूँ, थोड़ा डेटा आपको दिखा देता हूँ। डेटा वाइज बात करूँ, data is total mix data, क्योंकि यहाँ पे पुट सेलिंग भी चल रहा है, यहाँ पे कहीं ना कहीं कॉल सेलिंग भी चल रहा है, तो मार्केट कहीं ना कहीं मिक्स यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस का बात करें, यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं 18,700 के आसपास ही चल रहा है, जो एक इंपॉर्टेंट लेवल की तरह एक्ट कर सकता है ऑन नेक्स्ट ट्रेडिंग डे, ठीक है। अब ये तो चलो यहाँ से देखिए, यहाँ पे कोई support important support resistance level हमें नहीं देखने को मिल रहा। अब वापस अगर BANK NIFTY में आते हैं, NIFTY का तो चलो प्लानिंग हमें कर लिया। अब अगर BANK NIFTY में आते हैं, BANK NIFTY में क्या देखने को मिल रहा है? BANK NIFTY में आज हुआ क्या, मार्केट कहीं ना कहीं गैप ओपनिंग होकर नीचे आया, जिसका अपडेट हमने TELEGRAM चैनल में दिया। यहाँ पे मैंने फर्दर बता दिया था क्या ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट इसके ऊपर जाता है तो हम बाइंग के लिए बैठेंगे, अगर मार्केट रेंज के अंदर आता है तो कहीं ना कहीं हम स्ट्रैंगल बना के काम कर सकते हैं। तो मार्केट धीरे धीरे रेंज के अपसाइड चला गया, 43,100 के ऊपर गया और यहाँ पे हम कॉल बाय करके काम कर सकते थे या पुट सेल करके काम कर सकते थे। अपसाइड का जो टारगेट था, अपसाइड का टारगेट भी अचीव हुआ 43,200 एंड 43,300 का टारगेट इजीली अचीव हुआ। अब कल के लिए क्या प्लान होगा, देखो कल के लिए बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। स्ट्रेंड लाइन को हटा देता हूँ। प्लानिंग ये है कि गैप ओपनिंग होगा तो हम बाइंग के लिए बैठेंगे, थोड़ा सा अगर साइडवेज ओपन हो या गैप डाउन ओपन हो हम सेलिंग के लिए बैठ सकते हैं जब मार्केट इस लेवल को नीचे ब्रेक करे, that is around 43,200. Buying is above 43,000, 43,300 and selling is below 43,200. अब मैंने क्यों बोला, थोड़ा डेटा चेक कर लेते हैं। डेटा में क्या दिखा रहा है, डेटा में अगर देखो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या रेजिस्टेंस का बात करें, आ, कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें 43,500 के आसपास मिल रहा है। उसके बाद अगला कोई रेजिस्टेंस हमें ध्यान से देखें तो 43,200 के आसपास दिख रहा है। आ, चलो ये आज का रेजिस्टेंस है। अगर ओवरऑल ओई का बात करें, अगर 43,200 के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिल रहा है, मार्केट ऑलरेडी 200 के ऊपर जा चुका है, तो ये अभी इतना वैलिड नहीं रहने वाला है। अगर कोई सपोर्ट का बात करें, मार्केट कहाँ पे सपोर्ट बना सकता है, सपोर्ट हमें दिख रहा है 43,200 में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। उसका next support is around 43,300, 43,000। Okay, चलो यहाँ से थोड़ा बहुत हमें आइडिया मिल गया। अब टेक्निकली हमने जैसे बोला कहाँ पे मार्केट जा सकते हैं, कहाँ पे क्या ट्रेड लेंगे। मार्केट 43,200 के नीचे हम सेल प्लान कर सकते हैं, 43,300 ऊपर आएगा तो बाइंग प्लान करेंगे। अपसाइड का टारगेट 43,400 एंड 43,500, ये हमारा अपसाइड का टारगेट रहने वाला है, ठीक है। तो अब प्लानिंग क्या है, देखो सिंपल, अगर मार्केट गैप ओपनिंग हुआ, मार्केट अगर गैप ओपनिंग देता है, थोड़ा बहुत ही बाइंग का कुछ पैटर्न बनाता है, we will go for the buy side. हमारा अपसाइड का टारगेट होगा 43,400, 43,500 एंड 43,600, ठीक है। ये हमारा अपसाइड का टारगेट हो सकता है अगर मार्केट 43,300 के ऊपर रहता है तो।
राइट। चलो, अगर मार्केट कहीं ना कहीं साइडवेज ओपन होता है, इस रेंज के अंदर ओपन होता है forty three three hundred, forty three two hundred, as an option buyer trade avoid कर सकते हो जब तक मार्केट रेंज को ब्रेक ना करे। जैसे ही मार्केट 43,300 या forty three three thirty, forty three three thirty को अपसाइड ब्रेक करता है, यस 43,330 को अपसाइड ब्रेक करता है, देन हम बाइंग के लिए बैठ सकते हैं, या तो पुट शॉर्ट कर सकते हो या तो कॉल बाइंग कर सकते हो, और टारगेट आपने बता दिए। अगर सेलिंग के लिए बैठना है कब कर सकते हैं, रेंज को डाउन साइड ब्रेक करने देंगे, 43,200 को डाउन साइड ब्रेक करने देंगे, मार्केट जैसे नीचे ट्रेड करेगा इस टाइप को कोई पैटर्न बनाएगा तब सेलिंग के लिए बैठेंगे। नीचे की तरफ का टारगेट होगा 43,100 एंड 43,000। ठीक है, मैं ह्यूज सेलिंग के लिए एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, मैं ह्यूज बाइंग का एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। जैसे मार्केट 43,300 के ऊपर जाता है तो बड़ा बाइंग आने के चांसेस हैं। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल जैसे हमने ऑप्शन चेन में देखा दैट इज 43,500, 43,500 ब्रेक करते ही हमें 600 700 का भी लेवल मिल सकता है। ओके, आई होप प्लानिंग आपको क्लियर हुआ। मैंने बहुत क्विक बहुत शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश किया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना और हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर फॉलो कर लेना, जहां पर डेली बेसिस में हम लोग ट्राई करते हैं आपको आइडिया देने के लिए कि क्या ट्रेड प्लान हम कर सकते हैं NIFTY एंड BANK NIFTY. ओके, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट दिन। Thank you.